नैनीताल के एक गांव में नायरा नाम की लड़की रहती थी। वह पढ़ने में बहुत होशियार थी। वह कभी भी अपने विद्यालय की छुट्टी नहीं करती थी, चाहे ठंड हो या चाहे गर्मी में। वह हमेशा स्कूल जाया करती थी। दिसंबर का महीना था। एक दिन क्लास में कोकिला नाम की एक नई टीचर आती है।
बच्चों, चलो मुझे सब अपना होमवर्क दिखाओ। अगर किसी ने अपना होमवर्क पूरा नहीं किया तो उसको सज़ा मिलेगी।
सारे बच्चे एक एक करके अपना होमवर्क दिखाते हैं, जिसमें नायरा और कुछ बच्चों का होमवर्क सही होता है, लेकिन कुछ बच्चों का होमवर्क गलत होता है। बच्चों ने सोचा कि हमें मैडम मुर्गा ये डंडे से मारेंगी। तभी कोकिला बाहर से बर्फ का टुकड़ा लाती है और बच्चों के अंदर डाल देती है। ये सब देखकर बच्चे चौंक जाते हैं।
मैडम जी, अब नहीं होगा, हमें माफ़ कर दीजिए मैडम जी, मैं सारा काम करके लाऊंगी।
तुमने क्या सोचा तुम्हें कोई छोटी मोटी सज़ा मिलेगी? और हाँ, अगर तुमने अपने घर पर ये बताया तो तुम्हें मैं इससे भी बड़ी सज़ा दूंगी। अगर किसी ने भी इसके अंदर से बर्फ का टुकड़ा निकाला तो सब बच्चों को सज़ा मिलेगी।
सारे बच्चे मैडम की ये सज़ा देखकर बहुत डर गए थे और डर के मारे अपने घर पर वह कुछ भी नहीं बता पा रहे थे। अगले दिन
बच्चों, आज मेरा मन नहीं है पढ़ाने का, चलो मेरे पैर दबाओ।
नायरा और कार्तिक मैडम के पैर दबाने लगते हैं। तभी कोकिला कहती है,
मुझे अब भूख लग रही है, चलो एक एक करके मुझे सब अपना लंच बॉक्स खिलाओ। अगर जिसका भी खाना खराब हुआ तो मैं उसको सज़ा दूंगी।
सब बच्चे डरते हुए अपने एक एक करके लंच बॉक्स देते हैं। कोकिला को जिसका लंच अच्छा लगता था वह उसको खा जाती थी और जिसका बुरा लगता था उनको बर्फ के ऊपर नंगे पैर खड़ा कर देती थी। ये सब देखकर नायरा कहती है,
ऐसा कब तक चलेगा? हमें अपने पेरेंट्स को बताना होगा।
लेकिन नायरा, अगर हमने अपने घर पर बताया तो ये हमें और बड़ी सज़ा देंगी।
तुम फिक्र मत करो, मैं इनको स्कूल से निकलवा कर ही रहूंगी, बस तुम मेरे साथ रहना।
सारे बच्चे नायरा की बात सुनकर खुश हो जाते हैं। अगले दिन नायरा अपनी क्लास में एक पेन लेकर आती है जिसमें कैमरा लगा होता है। वह कैमरे का पेन अपने शर्ट के आगे लगा लेती है। कोकिला की सारी हरकतें उस कैमरे में रिकॉर्ड हो जाती है और नायरा प्रिंसिपल के ऑफिस जाती है। फिर सारी रिकॉर्डिंग प्रिंसिपल को दिखाती है। सारे बच्चों के पेरेंट्स वहां आ जाते हैं। ये सब देखकर कोकिला पसीने पसीने हो जाती है और उसको पुलिस के हवाले कर दिया जाता है। कोकिला को अदालत से 20 साल की सजा और आगे बच्चों को ना पढ़ाने की सजा मिलती है। नायरा की हिम्मत और हौसला देखकर स्कूल की तरफ से नायरा को एक होनहार और बहादुर छात्र के नाम से सम्मानित किया गया।